हेलो फ्रेंज वेल्कम टू एमडी दानिश आज मैं आपको नेक बिजाइन कटिंग करके बताने वाली हूं जो बहुत इजी है चलो शुरू करते हैं यह मैंने बक्रम लिया है अब मैं इसमें आपको कटिंग करके बताती हूं मैं यह बक्रम को इधर से पांच इंच इधर से आट इंच इधर से आट इंच इधर से पांच इधर से नौ इंच ले हूं अब हम इसी में गला कटिंग करेंगे हूं मैं आपको बताती हूं इधर से इधर तीं इंच लेंगे तीं इंच के मार को किये और उपर से लेके नीचे तब छे इंच के मार करेंगे हम इधर भी तीं इंच के मार करेंगे और इसे एक प्लाइन ड्रो करेंगे अब इसको इसको जोइन कर दें हमारा एको छे तीन और छे का बोक्स बन जाएगा कुछ इस तरह बोक्स तयार होगा अब हम इसमें डाइमंड गला बनाकर दुखाती हूं इधर और नीच्छे न stripes कौर्णry पे एड़्या याँ उपपर एक आइक ब्लाइन ड्रो करेंगे यह हमारा डाइमंड गला तीयार हो गया है आव हम यहां से यहां तक एक इज बॉओक का माक करेंगे अब ग्रम माक करेंगए कि देखिए आइसा और हम इसको आइसा इधर से और इधर से इसको कटिंग करेंगे मैं कटिंग करके दिखाती हूं आपको कि दो कि देखिए गाउ हूं इसको हं इसको pack ऑफ्मूद बांग एकल्द करें आओ कि देखची सब्यूद आपको आपकोर से छाय्ट, वाल इसको आडिांगा हूं आपकरेंगे मैंगे हैं कि दूसरा बना कर दिखाते हैं कि दूसरा गला ये भी मैंने तीन इंच लिया इधर से इधर से छे तीन और छे का बॉक्स बनाई हूं अब हम इसके अंदर कि डिजाइन बनाएंगे देखिए कहां यहां से सेंटर से शुरू करने का ऐसा थोड़ा सा गोल करने का ऐसा गोल गोल यह ऐसा नीचे नीचे आजाने का इसा अगला कुछ आश्टा बनाएंगे तो अच्छे से करने का इसको भी एक इंच अइसा लेने का है अब इसी के शेप में इसा एक एक इंच कंशान लगाएंगे अब इसको ऐसा करके इसा कट करेंगे मैं आपको कटिंग करके रिखाते हूं अधा चारी ओड़ीनगाँ डाल यह करके आदा आधा का इसा है क्या आधा का अधा को इसा अ मेरा हमारा दूसरा गला कट गया अब हम तीसरे गले की कटिंग करेंगे हमने तीसरा गला भी ऐसे ही बॉक्स बना लिया है तेन इंच इधर से इधर से छे इंच अब हम इसमें डिजाइन बना के आपको दिखाते हैं अब यह ऐसा लिए इसको भी एक एक इंच वे इसा निया राएंड इसको भी एक एक इंच वे इसान राएंड इसको भी उसी शेव में करके ऐसा कटिंग करेंगे हम इसको आपको कट करके बताती है देखो मैंने इसको कट कर लिया अब देखो किना अच्छा दिख रहा है यह हमारा तीसरा गला त्यार हो गया इसी तरह हम एक और बताएंगे चौथा गला यह भी मैंने उसी तरह आहीं बोक्स बनाया है तेन इंच और छे इंच हम इसमें भी डिजैन डालेंगे जो है पांच शेव यह भी सेंटर से लेंगे थोड़ा सेंटर से थोड़ा निचे इसको भी हम पांच शेव गला इसको भी हम एक एक इंच पर निशान लगाके कट करते हैं इसको भी कट करके बताते हैं यह देखी यह मारा पांच शेव गला है हम यह छे और तिन गला इस चे और तेन इंच का इस लिए बनाए था कि यह न बड़ा होता है न छोटा होता है हम बना सकते मीडियम साइज का गला देखो फ्रेंस में मेरा चारो गला बनके तयार हो गया है आप इसी तरह कार सकते हो आसानी से ये स्मोल साइज का गला है मीडियम साइज का गला है जो हम कार सकते तीन और चेंज बॉक्स बनाती है प्लीज अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो इसके लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करना थाइंक यू पोर वाचिन माई वीडियो